नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा समर वॉर एनिमे मूवी के बारे में। और ये मेरी पहली एक ऐसी एनिमे मूवी है जिसके अंदर मुझे इतनी ज़्यादा फैमिली दिखाई गई है, मतलब फैमिली की इंपॉर्टेंस, फैमिली क्या होती है, सब इसमें बताया गया। अब आज तक मैंने ऐसी कोई एनिमे मूवी देखी नहीं। थोड़े सब्र करो, तुम सोचोगे यार ऐसी बहुत सारी मूवी है जिसमें फैमिली दिखाई जाती है, फैमिली की इंपॉर्टेंस दिखाई जाती है। मैं इस चीज़ को क्लियर करता हूँ। अब तक मैंने जितनी भी एनिमे मूवी देखी उसके अंदर क्या दिखाते हैं कि एनिमे जो होते हैं, वो एनिमे करेक्टर जो होते हैं वो ज़्यादातर अकेले रह रहे होते हैं और या फिर अपने माता पिता के साथ रह रहे होते हैं। लेकिन इस मूवी में ऐसा नहीं है। इस मूवी में ये है कि इसमें मामा, चाचा, ताऊ, ताई सब एक साथ, उसके बच्चे सारे के सारे एक साथ इसमें दिखाए गए हैं। और वो एक साथ जब मिलते हैं उनके अंदर मस्ती होती है या वो क्या बात करते हैं। पहली बार मैंने ऐसी कोई एनिमे मूवी देखी है और इस मूवी में सबसे ज़्यादा प्रभावित कर देने वाला एक ऐसा करैक्टर, इस पूरे परिवार को समेट कर रखने वाली एक ओल्ड जो बुजुर्ग महिला इसमें दिखाई गई। अब उससे उनका नाम याद नहीं आ रहा। उनका जो करैक्टर जो इस मूवी के अंदर था ना, कसम से उनकी उम्र 90 के आसपास दिखाई गई है। और जो 90 की उम्र में जो दूसरों को वो हौसला दे रही है, दूसरों के मतलब अपने will power की जो उन्होंने ताकत दिखाई वो कमाल के, और वो इंस्पिरेशनल के तौर पे हम उनको देख सकते हैं। अब इसकी कहानी के बारे में बात कर लेते हैं। एक लड़की है नात्सुकी, जो समर के टाइम में अपनी ग्रैंडमा के घर जाना चाहती है। ये ग्रैंडमा वही है जिसकी बारे अभी थोड़ी देर पहले मैं बात कर रहा था। और अपने साथ एक लड़के को अपने साथ लेके चली जाती है, केंजी जो उसका नाम होता है। अब ये ग्रैंडमा, अब ये इस लड़के को इसलिए लेके जाती है क्योंकि इसने अपनी ग्रैंडमा को ये कह रखा है कि वो उसका बॉयफ्रेंड है जब उसे मिलाते हैं। अब केंजी को इस बात का पता ही नहीं होता कि वो उसका बॉयफ्रेंड है या नहीं, मतलब वो तो एज ए फ्रेंड जाता है उसके साथ। अब उसने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि एक टाइम ऐसा था कि जब उसकी ग्रैंडमा जो थी वो बीमार पड़ गई थी और उसको हौसला देने के लिए, कि हौसला क्या एक तरीके से ठीक करने के एवज में ये कह दिया कि जल्दबाजी में कि मेरा एक बॉयफ्रेंड है, तुम मेरे बॉयफ्रेंड के जब देखोगी, जब तुम ठीक हो जाओगी, तब उसे अपना प्रॉमिस निभाना था, इसलिए वो किसी लड़के को ऐसे ही अपने साथ लेके चली जाती है और अपनी ग्रैंडमा से मिला देती है। देखो यार, ऐसा प्रॉमिस यार तुम मत कर देना। अब केंजी के बारे में बात कर लेते हैं। केंजी एक बहुत ज्यादा शर्मीला लड़का है जो एक ओजेड, एक वर्चुअल वर्ल्ड है, उसके लिए एक पार्ट टाइम जॉब का काम करता है। अब इस मूवी में रोमांस नाम का कोई भी एंगल इसमें दिखाया नहीं गया। हाँ, इसके अंदर फैमिली के इंपॉर्टेंस जो एक साथ होते हैं उनकी क्या महत्व होता है ये सब दिखाना, और साथ में इसमें एडवेंचर भर भर के है। इस एनिमे मूवी में ओजेड नाम का एक वर्चुअल वर्ल्ड दिखाया गया है जिसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। मैं कहूंगा कि यार 70% जो मूवी है उसी के ऊपर डिपेंडेड है। अब ओजेड क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ओजेड एक वर्चुअल वर्ल्ड है, मतलब हर एक इंसान 40 मिलियन जो पीपल है वो उसके अंदर कनेक्टेड है। 40 मिलियन लोगों ने, यानी 4 करोड़ लोगों ने अपने आप को साइन कर रखा है वहां पर। एक तरीके से अपना एक ऑनलाइन अवतार बना रखा है। जैसे आप रियल वर्ल्ड में जी रहे हैं ऐसे एक वर्चुअल वर्ल्ड आपके लिए तैयार किया गया है। आप खुद का अवतार वहां पर बना सकते हैं, वहां पर खुद के उसके कपड़े पहना सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, इवन हर चीज वहां पर हो रही है। और पूरे जापान की इंफॉर्मेशन जो होती है, आप एक तरीके से जो आप अभी जो रियल वर्ल्ड में जो आपके दिमाग में जो आपकी इंफॉर्मेशन जो आपको पता है, वही आपके एक वर्चुअल वर्ल्ड में जो आप अवतार बनाओगे वो भी इंफॉर्मेशन जो आप अपनी इंफॉर्मेशन दोगे वो उसे पता होगी, सब कुछ आपको उसको पता होगा। मतलब कि आपके बैंक अकाउंट भी डिटेल जो होती हैं वो सब चीजें, और इवन जो जापान में ट्रैफिक लाइट कंट्रोल, हर एक चीज जो होती है, पानी का कंट्रोल, सब कुछ, यानी न्यूक्लियर पावर की चीजें, मतलब वो उसकी मिसाइल को कंट्रोल करना, ये सारा का सारा इस ओजेड वर्चुअल प्लेटफॉर्म की तरफ मतलब इससे कंट्रोल किया जा रहा है, पूरे जापान को इससे कंट्रोल किया जा रहा है। अब जब केंजी जब अपनी इस दोस्त के साथ नात्सुकी के साथ अपनी इसकी नात्सुकी की ग्रैंडमा की पार्टी में जाता है, उनके जन्मदिन के पार्टी में जाता है, तो उस रात उसके पास एक कोड आता है। अब कोड क्या होता है कि उसी टाइम 40 लोगों को कोड, वही सेम टू सेम कोड उन लोगों को भी भेजा जाता है जो मैथ में बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं। और केंजी इसमें मैथ में बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, तो उसके पास एक रात को कोड आता है। और जब उसको बस ऐसे ही लगता है कि यार किसी ने ऐसे ही मजाक करने के तौर पे या फिर मेरी नॉलेज परखने के लिए ये कोड मुझे भेजा है, तो वो उसे जब कोड मिलता है वो उस कोड को वो सोल्व कर देते हैं और वापस उसी जिस नंबर से आया उसको वापस भेज देते हैं। और अगले दिन पता चलता है कि ये एक कोड नहीं था, एक तरीके से एक साइबर अटैक था इस ओजेड वर्चुअल वर्ल्ड में एक लव मशीन नाम के किसी अवतार ने बनाया हुआ होता है या फिर एक व्यक्ति होता है जिसने इस पे अटैक कर दिया, साइबर अटैक। ये कोड जो होता है वो एक चाबी होती है और 40 लोगों में से किसी ने ऐसा करके दिखा दिया था कि ये कोड सोल्व कर दिया था, जबकि उनको पता ही नहीं होता कि वो एक्चुअल में हैकर की मदद कर रहे हैं। और जब ये लव मशीन नाम का एक अवतार जो इस ओजेड वर्ल्ड में जाता है तो सब कुछ कंट्रोल इसके हाथ में, सारी इंफॉर्मेशन इसके हाथ में, ये जहां जाए वहां पर मिसाइल अटैक करवा सकता था, सारी इंफॉर्मेशन यानी बैंक अकाउंट इसके हाथ में है, यानी कहें तो पूरा का पूरा जापान इस लव मशीन के हाथ में आ गया, पूरी की पूरी सिस्टम ये पूरा पूरा जापान की अर्थव्यवस्था खराब करके रख देता है। अब इस चीज को कैसे रोका जाए, देखो यार इसके लिए तो आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी, क्योंकि मैं यार कोई इंटरेस्ट खराब नहीं करना चाहता। ये थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन इसलिए दी ताकि आप लोगों का इंटरेस्ट इस मूवी के अंदर बन जाए। इसमें एक इमोशनल एंगल भी है, वो भी मैं नहीं बताने वाला हूँ। जब ये वर्चुअल वर्ल्ड पर जब अटैक होता है तो इससे जुड़ा एक इमोशनल एंगल भी आप लोगों को देखने को मिलेगा इस मूवी में। अब देखो यार कुछ एक ऐसे स्टूडियो होते हैं जिन पर आपको यकीन हो सकता है कि हाँ यार अगर इन स्टूडियो की अगर आप मूवी देखोगे तो ये एक अच्छा कंटेंट आपके सामने लेके आएंगे। जैसे ये वाली जो मूवी है वो मैड हाउस जो है वो स्टूडियो, उन्होंने इसको डेवलप किया, तो ये एक ऐसा स्टूडियो है जिसपे सच में यार मैंने इसका नाम बहुत ज्यादा सुना हुआ है। या विट स्टूडियो हो गया, या फिर मापा स्टूडियो है जो अटैक ऑन टाइटन सीजन 4 जो है आपके लिए लेके आ रहे हैं, जो पहले विट स्टूडियो के पास था अब इनके पास आ गया। तो कुछ एक ऐसे स्टूडियो जिनको आप कह सकते हैं आंख बंद करके इनके ऊपर यकीन कर सकते हो, जो अच्छा कंटेंट आपके लिए ला सकते हैं। तो मैं कह सकता हूं कि इस स्टूडियो के ऊपर आप यकीन करिए, ये आपके लिए एक अच्छा कंटेंट ही लेकर आए। समर वॉर इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने मूवी देख रखी है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देख रखी तो मैं कहूंगा कि हाँ, अगर आपको एडवेंचर देखना है, एक काफ़ी अच्छी मूवी आप लोगों को लगेगी, मिलेगी। और कुछ एक ऐसी चीज़ें यार जिसको देखो यार मैं बता नहीं सकता, जब आप इसको देखोगे तब इसे और ज़्यादा इंजॉय करोगे। और ना मैं वो चीज़ें वो बताना चाहता हूँ, अगर मैंने बताने की भी अगर कोशिश की तो यार पजल हो जाओगे यार, छोड़ो यार। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।